नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9 news और आपके साथ मैं हूं फिजा काजमी। उत्तर प्रदेश में 2022 में होने वाले विधानसभा चुनाव को देखते हुए राजनीतिक दल अब अपनी जमीन मजबूत करने में जुट गए हैं। सपा प्रमुख अखिलेश यादव 3 दिन पूर्वांचल में रहकर अपना राजनीतिक समीकरण साधते नजर आए, तो कांग्रेस महासचिव priyanka gandhi रविदास जयंती पर वाराणसी पहुंची। वहीं अखिलेश प्रियंका की वापसी के दूसरे दिन यानी रविवार को 2 दिवसीय दौरे पर वाराणसी पहुंचे बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा। पूर्वांचल को सियासी तौर पर मजबूत बनाने की कवायद करते वो नजर आए। जेपी नड्डा ने अपने दौरे के पहले दिन वाराणसी के रोहिनिया में बने बीजेपी के काशी क्षेत्र के नए कार्यालय का उद्घाटन किया। बीजेपी का ये नया दफ्तर पूर्वांचल का सबसे बड़ा पार्टी मुख्यालय है। इसके बाद जेपी नड्डा ने सीएम योगी आदित्यनाथ, यूपी प्रभारी राधा मोहन सिंह, स्मृति ईरानी और प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह समेत तमाम दिग्गज नेताओं के साथ काशी क्षेत्र के सभी 16 जिलों के पदाधिकारियों, जनप्रतिनिधियों और विभिन्न सामाजिक वर्गों के प्रमुखों की बैठक पर पूर्वांचल के मुद्दों की थाह ली। नड्डा ने बैठक में मेरा बूथ सबसे मजबूत संकल्प को दोहराया और कहा कि मिशन 2022 के लिए अभी से हमें जमीनी रूप से काम करना होगा। बीजेपी अध्यक्ष ने कहा कि पिछले 4 सालों में प्रदेश सरकार और 6 साल के केंद्र की मोदी सरकार ने जन कल्याणकारी नीतियों को लागू किया है। इससे शोषित, वंचित और निचले पायदान पर खड़े लोगों की जिंदगी में बदलाव आया है। अब कार्यकर्ताओं की जिम्मेदारी बढ़ जाती है कि इन योजनाओं का घर घर जाकर प्रचार प्रसार करें। साथ ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि जिन लोगों को योजनाओं का लाभ नहीं मिल पाया है उनकी पहचान करें और उन्हें योजनाओं का लाभ दिलाएं। साथ ही लाभार्थियों के बारे में लोगों को बताएं कि कैसे सरकार की योजनाओं से उनके जीवन में बदलाव आया है। दरअसल पूर्वांचल की जंग फतह करने के बाद ही यूपी की सत्ता पर पूर्वी पार्टी कब्जा हो सकती है, क्योंकि सूबे की 33% सीटें इसी इलाके की हैं। हालांकि पिछले 3 दशक में पूर्वांचल का मतदाता कभी किसी एक सीटी या एक पार्टी के साथ नहीं रहा। वो एक चुनाव के बाद दूसरे चुनाव में एक का साथ छोड़कर दूसरे का साथ पकड़ रहा है। सपा 2012 और बसपा 2007 में पूर्वांचल में बढ़िया प्रदर्शन करने के बाद भी इस इलाके पर अपनी पकड़ मजबूत बनाए नहीं रख सकी थी। 2017 में बीजेपी ने इस इलाके में क्लीन स्वीप किया था, लेकिन 2019 में 4 लोकसभा सीटें गंवा दी और 2022 के लिए जिस तरह से विपक्ष पूर्वांचल में सक्रिय है उसे लेकर बीजेपी भी अपने गढ़ को मजबूत करने में जुट गई है। पूर्वांचल में 28 जिले आते हैं जो सूबे की राजनीतिक दशा और दिशा तय करते हैं। इसमें वाराणसी, जौनपुर, भदोही, मिर्जापुर, सोनभद्र, प्रयागराज, गोरखपुर, कुशीनगर, देवरिया, महाराजगंज, संत कबीर नगर, बस्ती, आजमगढ़, मऊ, गाजीपुर, बलिया, सिद्धार्थनगर, चंदौली, अयोध्या, गोंडा, बलरामपुर, श्रावस्तीपुर, बहराइच, सुल्तानपुर, अमेठी, प्रतापगढ़, कौशाम्बी और अंबेडकर नगर जिले शामिल हैं। इन 28 जिलों में कुल 162 विधानसभा सीटें शामिल हैं। बीजेपी ने 2017 के चुनाव में पूर्वांचल की 164 में से 115 सीट पर कब्जा जमाया था, जबकि सपा ने 17, बसपा ने 14, कांग्रेस को 2 और अन्य को 16 सीटें हासिल हो पाई थी। वहीं बीजेपी ने 2017 में पूर्वांचल की 28 सीटों की 164 विधानसभा सीट में से 115 सीट जीतकर भले ही रिकॉर्ड बनाया हो, लेकिन कई जिलों में पार्टी सपा से पीछे रह गई थी। बीजेपी आजमगढ़ की 10 में से सिर्फ 1 सीट, जौनपुर की 9 में से 4, गाजीपुर की 7 में से 3, अंबेडकर नगर की 5 में से 2 और प्रतापगढ़ की 7 में से 2 सीटें ही जीत सकी थी। इसलिए बीजेपी पूर्वांचल पर खास फोकस कर रही है, तो विपक्ष भी इसे अपनी सियासी प्रयोगशाला बनाने में जुट गया है। पूर्वांचल की सियासी ताकत और हर चुनाव में बदलते सियासी समीकरण को देखते हुए सपा प्रमुख अखिलेश यादव की नजर पूर्वांचल पर है और उन्होंने इसी मद्देनजर 3 दिन का दौरा किया था। इस दौरान वो जौनपुर, मिर्जापुर और वाराणसी गए थे। पार्टी का प्रशिक्षण शिविर मिर्जापुर में किया गया, जहां उन्होंने पार्टी नेताओं को 2022 में जीतने का मंत्र दिया। वहीं कांग्रेस सोमवार से यानी आज से नदी अधिकार यात्रा इसी पूर्वांचल इलाके से शुरू कर रही है, जो प्रयागराज से शुरू होकर बलिया तक जाएगी। इस यात्रा में priyanka gandhi भी जुड़ेंगी। प्रियंका ने रविदास जयंती के मौके पर वाराणसी में रविदास मंदिर में जाकर पूजा की थी। वहीं योगी आदित्यनाथ खुद पूर्वांचल से हैं और 2017 के चुनाव में पूर्वांचल ने उन्हें गद्दी तक पहुंचाया है। बीजेपी इस बात को अच्छे से जानती है कि 2022 का विधानसभा चुनाव जीतना है तो पूर्वांचल को सीधे रखना होगा। इसलिए सीएम योगी पूर्वांचल के विकास योजनाओं को जल्द से जल्द जमीन पर उतारने के लिए एक्टिव हो गए हैं और अब जेपी नड्डा समेत तमाम बीजेपी नेता काशी में जुटे हैं, जो पार्टी के दुर्ग पूर्वांचल को सियासी तौर पर मजबूत रखने के लिए कवायद कर रहे हैं। ऐसे में देखना होगा कि पूर्वांचल के रण में कौन भारी पड़ पाता है। फिलहाल अभी के लिए इतना ही, लेकिन देश और दुनिया की तमाम बाकी खबरों के लिए आप जुड़े रहिए SPN9 news के साथ।